National Highway 7 पर एक बैल है, गाड़ी के साथ ही दोड़ा चला जा रहे है वहाँ पर हजारों गाड़ी आ रही है, हजारों गाड़ी जा रही है लेकिन उन्होंने कहीं किसी ने भी मदद ने की उस समय हमने फिर बैल को अलग थे, गाड़ी को थोड़ा साइट में लगाया बुरा उस समय यह लगा कि लोगों ने भी यह समझे ला है, कि यह सर्फ NGO के ही रिस्पॉंसिबल्टी है यह कहना है 19 साल के अरपन जी का, जो क्लास 6 से अपने भाई और कुछ साथियों के साथ मिलकर पंजाब के एक छोड़े से शहर रामपुरा में गौसेवा परिवार चलाते हैं जहां वो जानवरों का रेस्क्यू, उनकी ट्रीटमेंट और उनकी अडॉप्शन करवाते हैं आज उनके पास 200 से भी ज्यादा मेंबर्स की टीम है और एक हॉस्पिटल भी है और वो साल में करीबन 500 से भी जादा आनिमल्स को रेस्क्यू करते हैं लेकिन इतना अच्छा काम करने के बावजूदी कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी हैं जो हर रेस्क्यूर को फेस करनी पड़ती है रेस्क्यू के लिए तो कॉल आ जाती है जिस बंदे की कॉल आई होती है वो बंदे ही नहीं आता है अगर सुसाइटी मदद नहीं करेगी तो कही न कही अपना कदम पीछे हटा किसी गाएं को किसी ने खाड़ी लगा दी जहां किसी ने ऐटक करती है तो फो क्रियल्टी में हम काउंट करते है लेकिन जो लोग गाये को दूठ के लिए रखते हैं और उसके बाद छोड देते हैं, वो भी एक तरह है की उसपर quality ही है, चाहे छोड़ा है, चाहे बड़ा है, हर किसम के, इंसान के लिए तो एक ही बात है कि जो ऑर दूठ के लिए हम से ही होरी है इतनी दिक्कतों के बार भी गौ सेवा परिवार बेजुबानों के मदद करने के लिए निरंतर प्रयास कर रहा है और वो एक ambulance पी लेना चाहते हैं ताकि वो ज्यादा से ज्यादा जानवनों की मदद कर सके और इस प्रयास में आप उनकी मदद कर सकते हैं उन्हें डोनेशन्स देके या फिर इस वीडियो को शेर करके